Hello friends, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। आज के वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आपका भी whatsapp verification में चौबीस घंटे या फिर सात घंटे, आठ घंटे, बीस घंटे दिखा रहा है तो इस problem को कैसे फिक्स कर सकते हैं और ये आ, अच्छे से वर्क करेगा। एक नया मेथड बताऊंगा जिससे कि आप इस problem को सॉल्व कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आगे बढ़ने से पहले इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए फटाफट से लाइक कर दीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन होने जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
जानते हैं इस problem को कैसे फिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, आ, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो यहाँ पे वार्निंग दिया गया है कि आपका सात घंटे के लिए आपका ये ब्लॉक कर दिया गया है। हो सकता है आपका बहुत टाइम लग रहा होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे जो टाइमिंग चल रहा है और यहाँ पे ब्लॉक कर दिया गया है। और ये कारण सिर्फ एक ही है कि आपने बार बार रॉन्ग पासवर्ड डाला है यहाँ पे, ओ टी पी या फिर गलत तरीके से लॉगिन करने की कोशिश किया है, इसी वजह से ये आपका ये problem आता है। तो चलिए अब जानते हैं इस problem को solve कैसे करेंगे। तो मेरे पास एक ज़बरदस्त ट्रिक है जो कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। और चलिए अब जानते हैं इसको problem को solve कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको व्हाट्सएप को यहाँ से जाना है, यहाँ पे व्हाट्सएप को आई पे लेके जाना है और यहाँ से आपको डाटा क्लियर कर देना है, ठीक है। ये रहा स्टोरेज, डाटा क्लियर, ठीक है। और या फिर आप ऐसा करते हैं, आप प्ले स्टोर पे जाएंगे और इसको ओपन करेंगे, इसको अनइंस्टॉल करके दोबारा से इंस्टॉल करेंगे। ध्यान रखिएगा, बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। और इसको अनइंस्टॉल करने के बाद दोबारा इंस्टॉल करेंगे, फिर ओपन करेंगे इसको। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा और फिर से आपको यहाँ पे जाना है। अब क्या करना है कि आपने जो उस टाइम जो आपका नंबर था उस नंबर पे चलाना है, तो आपको एक एक काम करना होगा कि आपको एक दूसरे नंबर से आपको एक व्हाट्सअप आईडी क्रिएट करना होगा। बहुत ही ज़बरदस्त आइडिया बता रहा हूँ और आपका हंड्रेड परसेंट तुरंत हो जाएगा। तो चलिए फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे कोई और भी नंबर डाल के ट्राई कर लेता हूँ। और मैंने यहाँ पे रैंडमली नंबर है, किसी और का नंबर डालना है जो व्हाट्सअप यूज़ नहीं करते हो, और उस पर नेक्स्ट कर देना। ध्यान रखिएगा, और उसका नंबर पे ओ टी पी आएगा, ओ टी पी एक बार आपको डालनी ही पड़ेगी। तो ऐसे नंबर डालिए फैमिली में जो यूज़ नहीं करते हो व्हाट्सअप या फिर कोई और, आप किसी का भी व्हाट्सअप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे जो नंबर है यूज़ करने के बाद आप ऐसा कीजिए, ऐसा कर दीजिए, वेरीफाई कीजिए, ठीक है। वेरीफाई करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, जो मैसेज आ जाएगा। देख सकते हैं हमारा वेरीफाई हो चुका है। और आपने अगर पासवर्ड लगाया होगा, जैसे कि मैंने इस सिम में लगा रखा है टू स्टेप verification, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ।
और यहाँ पे मैंने पिन डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है क्या चैट बैकअप वगैरह लेना चाहेंगे, तो मैं बिल्कुल भी नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि मेरा पिछला कोई भी चैट बैकअप नहीं चाहिए। और यहाँ पे अपना नाम रख सकते हैं, तो मैं सिंपली यहाँ पे चैनल का नाम रख लूँगा। हाँ, तो अपना चैनल का नाम आपको यहाँ पे लिख लेना है। उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व होगा। उसके बाद ये आपका खुल जाएगा, आपका जो भी नंबर वगैरह होगा वो दिख जाएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद अकाउंट में जाना है। उसके बाद यहाँ पे चेंज नंबर पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे वो नंबर डालना है जो आपका पुराना है। यहाँ पे वो नंबर डालना है जो जिस पे आप रजिस्टर चेंज करना चाहते हैं। बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, इस पर बस इस पर नेक्स्ट कर दीजिएगा और आपका जो व्हाट्सअप है वो चालू हो जाएगा। अगर फिर भी कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, क्योंकि मैं चेंज नहीं करना चाहता हूँ और इसीलिए मैंने इसको स्किप कर दिया है, ठीक है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं डेफिनेटली आप लोगों का रिप्लाई करूंगा।
तो फ्रेंड्स I hope कि वीडियो पसंद आया। पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मत भूलो, मैंने आपका problem solve किया है। प्लीज़ सब्सक्राइब करो चैनल को और लाइक करो वीडियो को और कमेंट करके बताओ कि आपको कैसा लगा वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।